Hi guys, this is Avinash Sharma और इस सेशन में डिस्कस करेंगे how to fill blank cells with the desired value in Microsoft Excel. सबसे पहले डेटा को चेक करते हैं। यहाँ पर हमारे पास कंट्री है, quantity sold, price per item, amount, tax formula और लॉजिकल फार्मूला। कंट्री के अंदर कुछ सेल्स वाले ब्लैंक हैं, ये वाले, और क्वांटिटी सोल्ड यहाँ पर भी आपके दो तीन सेल ब्लैंक हैं, price per item then amount. ये अमाउंट के अंदर फार्मूला है जो quantity sold multiply by price per item, यानी कि बी टू आपका सी टू मल्टीप्लिकेशन। तो आप देखते हैं यहाँ पर कुछ सेल है क्वांटिटी सोल्ड जिसकी वजह से आपका यहाँ पर आपका जीरो आ रहा है और यहाँ पे भी जीरो है। ये डेटा आपका बहुत कम है, लेकिन अगर डेटा आपका बहुत बड़ा है, से टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड आपके पास रिकॉर्ड्स है, सो मैनुअली उनको फाइंड करना ऑलमोस्ट आपका ये इम्पॉसिबल हो जाता है। तो सभी सेल्स को एक बड़े डेटाबेस के अंदर फाइंड करना और वहां पर कुछ वैल्यू को रिप्लेस करना, इसके लिए आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एक फीचर यूज कर सकते हैं, go to special. Go to special आपका पॉपअप होता है, उसको कॉल करने के लिए आप होम या फाइंड एंड सेलेक्ट के अंदर यहाँ पर गो टू स्पेशल। सेकेंडली इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल जी, शॉर्टकट की कंट्रोल जी। जैसे ही आप कंट्रोल जी प्रेस करेंगे पॉपअप आएगा, यहाँ से आप स्पेशल पर जा सकते हैं। और यहाँ पर एक ऑप्शन होता है आपका blanks, लेकिन यहाँ पर एक बात इंपॉर्टेंट है, आपको डिसाइड करना है कि किस रेंज में आप ब्लैंक सेल्स को, किस रेंज में आप ब्लैंक सेल्स को फाइंड करना है। सो उसके लिए सबसे पहले रेंज को सेलेक्ट कीजिए। सपोज हमें पूरे के अंदर सर्च, सर्च करना है, then control G special and blanks. So आप यहाँ देख सकते हैं जो जो ब्लैंक है वहां पर वो सेल्स हाईलाइट हो गए हैं, और जो सबसे पहला सेल होता है ब्लैंक, वहां पर उसका बैकग्राउंड आपका व्हाइट होता है, बाकी का ग्रे हो गया। उसका एक रीजन है, क्योंकि इसके बाद आप चाहते हैं कि जो ब्लैंक सेल्स है उनमें सब में एक वैल्यू आप इनपुट कर दें। सो आपको एंटर की प्रेस नहीं करना है, do not press the enter key. आपको डायरेक्टली जो भी वैल्यू आप सभी ब्लैंक सेल में चाहते हैं वो यहाँ पर टाइपिंग करना शुरू कर दीजिए। जैसे कि सपोज मैं करता हूं एन ए, मैंने टाइपिंग किया, मैंने कोई की प्रेस नहीं की, केवल टाइप किया। अब आपको प्रेस करना है control enter key, control enter key. तो जैसे ही आप कंट्रोल एंटर की प्रेस करेंगे आप देखेंगे कि वहां पर सभी सभी ब्लैंक सेल्स में जो आपने टाइप किया था फर्स्ट सेल के अंदर, जैसे कि आपका आ गया, इसका सपोज यहाँ पर भी आपका एन ए आ गया, यहाँ पर भी एन ए आ गया और यहाँ पर भी एन ए आ गया। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो गई, हमारा जो फार्मूला है अमाउंट, ये फार्मूला हमारा बी और सी का मल्टीप्लिकेशन है और यहाँ पर हमने वैल्यू दे दी वेर के स्ट्रिंग वैल्यू टेक्स्ट वैल्यू को दे दिया। टेक्स्ट वैल्यू आपकी नंबर से मल्टीप्लाई हो रही है, इसलिए यहाँ पर एरर आ गया। तो ऐसे केसेस में अगर कोई फिगर आपकी मिसिंग है और वो फिगर किसी कैलकुलेशन के अंदर इन्वॉल्व है तो उस केस में आप अलग-अलग रेंज के साथ में इसको आप ब्लैंक के साथ में रिप्लेस कीजिए। Suppose country, then control G, blank and N A, then control enter. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एन ए एन ए तीन के अंदर। इसके बाद क्योंकि ये क्वांटिटी सोल्ड कैलकुलेशन के कैलकुलेशन में इन्वॉल्व है तो यहाँ पर हम जीरो आपका रिप्लेस कर सकते हैं। Select this range, control G, blank, okay, now just type zero, control enter की। तो आप देख सकते हैं यहाँ जहाँ पर आपका फार्मूला में एरर था वो आपका एरर चला गया और उसके जगह आपका जीरो से मल्टीप्लाई जीरो हो गया। तो इस तरह से आप अलग-अलग डेटा टाइप के लिए आप ब्लैंक वैल्यू को फिल कर सकते हैं।